Tyre Shop Business शुरू करें। How to start tyre shop business. हम सब जानते हैं कि कोई भी वाहन हो, फिर चाहे वह कोई स्कूटी, बाइक, ऑटो रिक्शा, गाड़ी, बस या ट्रक आदि कोई भी वाहन क्यों ना हो, सभी में टायर की आवश्यकता होती ही है। यदि आप ऑटोमोबाइल पार्ट्स के क्षेत्र में बिजनेस करने के बारे में सोच रहे हैं तो टायर का व्यापार कर सकते हैं। Tyre Ka Business ऑटोमोबाइल सेक्टर में एक बेहद महत्वपूर्ण एवं प्रमुख व्यवसायों की लिस्ट में शामिल है। वर्तमान में सड़कों पर वाहनों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और बिना टायर के किसी भी वाहन की कल्पना नहीं की जा सकती है। Tyre Shop शुरू करने से पहले आपको विभिन्न श्रेणियों के टायरों के बारे में जानकारी का होना और इस तरह के बिजनेस को शुरू करने के लिए व्यक्ति के पास उपयुक्त जानकारी का होना अति आवश्यक है। Tyre Shop Business के लिए इन्वेस्टमेंट। इस बिजनेस के अंदर निवेश का संबंध Tyre Shop Business लेने के लिए आपके द्वारा किए गए खर्च से है और उसके बाद बात आती है, खुद की जमीन है तो कम पैसों में काम चल सकता है और यदि जमीन किराए पर लेते हैं या खरीदते हैं तो उसके अंदर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है और इसके साथ ही सही जगह का चुनाव करना भी उतना ही जरूरी है। इस सब के बाद यह आप पर निर्भर करता है कि आप किस प्रकार के और कितनी गुणवत्ता वाले सामान का चयन करते हैं, क्योंकि Market में आपको हर तरह के कंप्यूटर और हर प्रकार के टायर सीलेंट मिल जाएंगे। यह आप पर निर्भर करता है कि आप किस गुणवत्ता का सामान अपने दुकान में लेके आते हैं। लागत 10 से 15 लाख रुपए, कंपनी की फ्रेंचाइजी लेने पर 5 से 7 लाख रुपए। Tyre Shop Business के लिए कर्मचारियों की नियुक्ति। कर्मचारियों की नियुक्ति करना Tyre Shop Business के लिए आपका उठाया हुआ एक बेहतर कदम हो सकता है। अगर आप एक शॉप करते हैं तब भी आपको एक कर्मचारी की आवश्यकता होती है जो कि आपके लिए आपके काम को करता है और आप दुकान से संबंधित अंदर बाहर के और भी बहुत से काम है जो आपको अपनी शॉप का ओनर होने के हिसाब से करने पड़ते हैं, जैसे सामान मंगवाना और ऑर्डर को पहुंचाना और दुकान के लिए ऑर्डर मंगवाना। इसके साथ ही आपको दुकान के अकाउंट बुक्स को भी देखना होता है और इसके साथ साथ और भी बहुत से काम होते हैं जिनके वजह से आपको एक कर्मचारी की नियुक्ति करनी ही पड़ेगी। Tyre Shop Business के लिए मार्केटिंग। आपके टायर के इस बिजनेस की मार्केटिंग बहुत जरूरी है क्योंकि इसके बिना आपका बिजनेस को चलाना आसान नहीं होगा। आपको अपने बिजनेस के विज्ञापन के लिए पोस्टर एवं बैनर लगवाने होंगे ताकि ज़्यादा लोगों को आपके इस बिजनेस के बारे में जानकारी हासिल हो। शुरुआत में आपको अपने ग्राहकों को थोड़ा डिस्काउंट भी देना होगा जिससे ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहक आपके पास आएं। ग्राहकों की मांग के अनुसार आप अपनी दुकान में सभी प्रकार का सामान रखें, जैसे कि सभी तरह की गाड़ियों और बाइक्स के टायर और उनसे जुड़ी चीज़ों को अपनी शॉप में रखें। Tyre Shop Business के लिए व्यापार की बाजार में मांग। जब आप टायर का व्यवसाय शुरू कर रहे हैं तो आपको इसके बाजार के बारे में पता होना बहुत जरूरी है और इसके साथ इस बिजनेस की कहां कितनी मांग है, साथ ही साथ इससे कितना मुनाफा हो सकता है।
वैसे तो भारत में इस बिजनेस की मांग बनी रहती है, क्योंकि यहाँ पर अधिक मात्रा में वाहन बिक रहे हैं। हालांकि आपको बता दें कि अधिकतर टायर जैसे प्रोडक्ट का बिजनेस शहरों में ही ज़्यादा होते हैं, इसलिए आप शहरी इलाके में ही इस बिजनेस की शुरुआत करें। Tyre shop business के प्रकार का चयन। टायर का व्यवसाय आप दो तरीकों से कर सकते हैं। इन दोनों ही तरह के बिजनेस को करने में आपको मुनाफा होगा, लेकिन आपको उनमें से एक को चुन के अपना बिजनेस शुरू करना होगा। सभी कंपनी के टायर का बिजनेस। इस बिजनेस में आपको एक शॉप करनी होगी जहां पर आप सभी कंपनी के टायर लाकर अपने हिसाब से बेचेंगे। एल एक कंपनी की फ्रेंचाइजी लेकर। दूसरा तरीका है कि आप टायर बनाने वाली किसी कंपनी से फ्रेंचाइजी लेकर उसका बिजनेस करें और इसके लिए आप जिसकी बाजार मांग ज़्यादा हो उस कंपनी को चुन सकते हैं। Tyre shop business से होने वाला मुनाफा। अगर हम टायर के बिजनेस में मुनाफा की बात करें तो इससे हम शुरुआत में कम से कम 25 से तीस हजार रुपये तक का मुनाफा प्रतिदिन कमा सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे जब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आपके बिजनेस और आपकी दुकान के बारे में पता चलेगा तब यह मुनाफा लाखों में भी बदल सकता है। इसके लिए आपका ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और छोटी दुकान वालों से संपर्क होना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपके पास ज़्यादा लोग टायर खरीदने आएँ। आज आपने जाना कि आप Tyre Shop Business शुरू कैसे करें। अगर आपको इस वीडियो से जुड़े कुछ और प्रश्न पूछने हैं तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारी यह पोस्ट अच्छी लगी तो इसको अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, जिससे उनको भी इसके बारे में अच्छे से पता चल सके।